हर दिन की तरह मैं सुबह 8 बजे मैं चाय पीने के लिए अपने होस्टल से बाहर जाने के लिए निकला, मैं जैसे ही चाय की दुकान वाले के पास पहुचा, देखा आज चाय वाला वहाँ पे नहीं था शायद देर से पहुचने कारण वो चाय वाला वहाँ से जा चुका था, मेरे पास हॉस्टल लॉट जाने के आलावा कोई और आप्शन नहीं था मैंने सोचा कि आगे जाकर कही नाश्ता कर लिया जाए, बहुत जोर की भूख लगी थी मैं आगे की होटल की और जा रहा था, तभी मेरी नजर फुटपात पर बैठे दो बच्चों पर पड़ी, दोनों लगभग 10-12 साल के रहे हुंगे बच्चों की हालत बहुत खराब और कमजोर नजर आ रहे थे कमजोरी की कारण अस्थिपिंजर साफ दिखाई दे रहे थे, वे भूख ही लग रहे थे चोटा बच्चा रोते हुए बड़े भाई को खाने के बारे में कह रहा था, बड़ा भाई उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था वो जानता था ना तो मेरे पास पैसे हैं नहीं खाने के लिए भूचन जिसे मैं अपने छोटे भाई की भूख मिटा सकू, वो भी लाचार बैठा भूख से पागल होए जा रहा था मैं अचानक रुख गया दौर्ती भागती जिंदगी में एक्टम से ठहर से गए इन मासून से बच्चों की ऐसी हालात को देख मेरा मन भर आया, इनकी भूख को देख मेरा भूख खत्म सा होगा सोचा इनहीं कुछ पैसे दे दिये जाए, मैंने उन्हें दस रूख दे कर आगे बढ़ गया जैसे ही मैं आगे के और बड़ा मेरे मन में एक विचार आया कितना कंजूस हूँ मैं, दस रूख क्या मिलेगा, चाये तक धन से न मिलेगी, स्वयम पर शर्माई फिर वापस लोटा मैंने मासून से देखने वाले भूखे बच्चों से कहा, कुछ खाओगे बच्चे थोड़े असमंजस में पढ़े, मैंने कहा बेटा मैं नाश्टा करने जा रहा हूँ, तुम भी कर लो, वे दोनों भूख के कारण तयार हो गए उनके कपड़े गंदे हुने और ऐसी हालात में देखकर होटल वाले ने दाख दिया और भगाने लगा, मैंने कहा भाई साहब उन्हें जो खाना है वो उन्हें दो पैसे मैं दूंगा मेरे बाते सुन होटल वाले ने आश्चर्य से मेरी ओर देखा, उसकी आँखों में उसके बरताफ के लिए शर्म साफ दिखाई दी, बच्चों ने नाश्ता मिठाई वलसी मानगी सेल्फ सर्विस के कारण मैंने नाश्ता बच्चों को लेकर दिया, बच्चे जब खाने लगे, उनके चेहरे की खुशी देख मेरे चेहरे पे स्माइल आ गया उस वक्त हमें दुनिया की काफी अच्छी फीलिंग आ रहा था, उन दो मासूम बच्चों को देख अपना बच्चपना याद आ गया होटल से निकलने के बाद मैंने बच्चों को कहा बेटा जो पैसे मैंने दिये है उसमें दो रू का शैंपू लेकर हैंड पंप के पास नहा लेना और फिर दोपहर शाम का खाना पास के मंदर में चलने वाले लंगर में खा लेना और मैं नाश्टे के पैसे देखर फिर अपनी दोड़ती दिन चर्या की ओर बढ़ निकला होटल के आसपास के लोग बड़े सम्मान के साथ देख रहे थे होटल वाले के शब्दादर में परिवर्तित हो चुके थे मैं अपने होस्टल के ओर निकला थोड़ा मन भारी लग रहा था मन थोड़ा उनके बारे में सोच कर दुखी हो रहा था रास्ते में मंदर आया मैंने मंदर की ओर देखा और कहा है भगवान आप कहा हो इन बच्चों की ये हालत ये भूख आप कैसे चुक बैठ सकते हैं मोरल आج हमारे आसपास मैं ना जाने ऐसे कितने लोग हैं जो गरीबी के कारण एक पल के लिए खाने के लिए उनके पास भोजन नहीं है और ना ही उनके पास पहने के लिए कपड़े है जहां पे इस तरह के बच्चे आपको देखे आप उनकी मदद जरूर करे जितना हो सके उतना मदद जरूर करे उसके बाद आपको जो खुशी मिलेगी ना वो और खुशी कही और नहीं मिलने वाली आपको